चोरा हा चोरा हा जीवन ऐसा चोरा हा एक सड़क शिक्षा के जिससे जीवन में उजी आ रहा है चोरा हा चोरा हा चोरा हा चोरा हा बहनों हमारे आज के अक्षर है अरे अरे इस शेर को देखा डरो नहीं यह सच मुझका शेर तो है नहीं यह तो शेर की एक तस्वीर है जो यह बता रही है कि शेर किस अक्षर से शुरूर होता है यह देखो शेर और यह देखो अक्षर शा इसकी शक्त भी शेर जैसी है ना जरा गौर से देखो शेर बन जाता है अक्षर शा हाँ तो बेहनो अब तक मैंने तुमको जो अक्षर और मात्राई लिखने सिखाई वो तो तुमने सीखी ली होंगी अच्छी तरह से है ना सच सच बताओ वो सब बहुत आसान थी ना तो चलो आज मैं तुमको जो अक्षर सिखाने जा रही हूं वो अक्षर है शा इसमें पहले बनाया एक गोला फिर उस गोले से मिला कर ही एक टेड़ी लकीर यह दुम वाली लकीर यह ख़़ा डंडा उस पर छत वाली लकीर एक पर फिर देखो तो ये लिख लिया अक्षर शा तो अब मैं चलो थोड़ी देह में दूसरा अक्षर मिलकर लिखेंगे शान शाम शान शान शाम शान ये मशीन तो तुम पहचानती होंगी हाँ इससे कपड़ों की सिलाई होती है मशीन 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 अरे मॉसी क्या बात है आज बड़ी जल्दी दुकान मन कर रही हो जो जी में आएगा करूंगी मेरी दुकान आएगा चिठी कि नो करना हूं लगता है चनिय के साग में मिरज थेज हो गई थी तभी तेरा माथा गरम है अच्या मेरा माथा ठंड़ा करने को क्या तुम बेल का सर्वत लेकर के आएगा बस मौसी आजी लो चिठी बाट कर जबाऊंगा तो रही बेल पत्थल लेता हूंगा अरे मुझे किसी चीज की कमी ना है किसी का ऐसा आन ना लिया कभी मैंने मतला यह यह बात है तो ज़रूर लाऊंगा देख मौसी तूने कभी सबजी के पैसे लिये हैं मुझसे अरे तू मोसी चिठी लाना तो मेरा काम है सरकार पैसा देती है मुझे अरे तो चिठी पढ़के भी तो सुनावे है तू उसके लिए तो सरकार पैसे ना देती लगता है कोई और रख लिया है तूने प्रेम की कई चिठी आ चुकी हैं मगर तूने मुझसे एक भी न पढ़वाई रख तो लिया है पर नाम न बताने की इस गाव में हैं कितने पढ़े लिखे लाओ मैं उंग्लियों पे गिंदू मास्टर नी जी पढ़ती है न अब तू लगाता रहे अपकर मासी जब तक तू ये नहीं बताएगी कि दुकान बंद करके कहां जा रही है मैं भी नहीं जाऊँगा अच्छा पैसे तू जमाने भर की खावर रहा है तुझे याद ना है अरे सुदा की गोद भरा है याद अरे हाँ मासी मैं तो भूली गया था अब चलता हूँ जल्दी से चिठियां बाटकर वापस आता हूँ जल्दी पहुंच जाई हो मगर याद रखी हो तीन दिन से परेम की चिठि ना आई है और कल तक ना आई चिठि तो फिर तू देख दिए तू फिकर ना कर मौसी चिठि जरूर आएगी अगर प्रेम ने ना लेखी तो मैं खुद लेकर लेता हूँगा यह है दिया पर अब इस दिय को थोड़ा सा घुमा दी तो यह बन जाता है अक्षर दव अब जब भी दिया जलाओगी तो तुम्हें याद आएगा अक्षर दव और भी दिया शुरू भी तो अक्षर दव से ही होता है है ना कितना अच्छा तरीका लो जी मैं तो फिर आ गई मैंने भी ठान लिया है कि जब तक मैं तुम सब को सारे अक्षर और सारे मात्राएं नहीं सिखा दूँगी ना तब तक तो मैं यू ही आती रहूंगी तो चलो अब लिखते हैं अक्षर द ये चोटा डंडा आधा गोला बिंदी दूम और छतपाली लकेर एक बर फिर देखें दान दाम दाल दाल दाम दान प आय द ल पैदल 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 दाल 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 चुमा सहर से आएगी वरा तिडी सहर में छड़ेगी वरा तिक्या दिवाला है मेरा प्यारा बन बड़ा मास्ता ना है मेरा प्यारा बन नारे बनी के हरवा सोवे नारे बनी के हरवा सोवे दिव्लस परी रा जड़ा हुआ है सुना है तेरी में फिर मेरत जगा है बस मी दिल से लीद नहीं आए सुना है तेरी में फिर मेरत जगा है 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 सुना है तेरी मैं फिल में रंधी जगाए सुना है तेरी मैं फिल में रंधी जगाए सुना है तेरी मैं फिल में रंधी जगाए कमर बनी के पेणी सोए सुना है तेरी मैं फिल में रंधी जगाए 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 इशादी शादी खादी राम राम सर्पन जी आहां जी तेरा जी तेरा आओ बैठा बहुत बहुत बधाई बधाई आप सब की है जी सुधा मेरी ही नहीं पूरे गाउं की बीटी है बिशन सुधा कितने साल की हो गई सत्रा की होकर अठारों में लगी है जी तो देखो अठारा साल से पहले चाला मत करना जी अच्छा अरे भाई बिशन, आजकल तो गाउं हों या शहर, सारे नागरिक जानकार हैं, कि कम उमर में शादी होने से भला किसी का नहीं है, अरे ये, रहीम खाँ भी तक नहीं आया, उनकी घर वाली तो आ चुकी है, अच्छा, ब्याह में अपनी जेब देखकर खर्च करना मिशन से, मेरे लिए तो पंच परमेशर हैं, जैसा सब गाउंवाले मिलकर फैंसला करेंगे, मैं भाई करूंगा, ये, सुधा की ससुलाल वाले आप तर नहीं आए, कलवा को बैल गाड़ी के साथ सड़क पे भेज दिया, जैसे उनकी बस आवेगी, वो जल्दी से आके बता देगा, भई, लेंदेन का हिसाब पहले कर ले न, वो तो पहले ही होगी है, रागो नाई ने पहले ही बता दिया के उले कुछ नहीं चाहिए, ये तो बहुत अच्छी बात है, शा, आका डंडा, मा, शाम, शा, आका डंडा, ना, शान, शा, आका डंडा, ला, शाल, शा, आका डंडा, का, शाक, दा, आका डंडा, मा, दाम, दा, आका डंडा, दान, दा, आका डंडा, ला, दाल, बहनों हमें आज सीखना हैं दो अक्षर, ट, और व, आज के दे से रास्ता भूल पड़े? अरे भई, तुमने तो ख़वर ही नहीं थी, तो हमने सोचा कि चलो, हम ही मरीज को देखाया हैं, ऐसी बात नहीं, आदश, मैं जरूर आती, लेकिन पिछले दूनों कुछ स्कूल में बैस थी, और दूसरी बात तो यह है, कि तुम्हारी दवा और इलाद से गौरी को इतना फायदा हुआ, कि सोचा इतमी नान से जाओंगी, यह गौरी कहा है, यही कहीं खेल रही होगी, अर्यकि अगर गौरी को इतना आराम था, तो कम से कम हमें धन्यवाद तो देने आही सकती थी, अच्छा जी, अब आपको धन्यवाद की जरूरत होने लगी, नहीं, ऐसी बार नहीं, तुम शायद करी जा रही हो, आहां, रहीम अच्छा है न, उनकी यहाज बेटी पैदा हुई है, कब तक लोट होगी, कुछ कह नहीं सकती, शायद मां कुछ काम हो, तुम ऐसा क्यों नहीं करते, तुम ही चलो मेरे साथ, मैं, मैं क्या करूं माँआ, अरे बाबा, तुम डॉक्टर हो, बहाँ पर आज बहाँ सारे लोग खटे होंगे, कुछ काम की बाते बता देना उन्हें, आच्छा, ये बात है तो, चलो, देखो बहनो, ये जो टमाटर तुम देख रही हो न, इस टमाटर को अगर छुरी से यूँ आधा कार दी, और इसके पेट में से ये गुदा निकाल दी, तो ये बन जाता है अक्षर ट और फिर अक्षर ट से ही तो शुरू होता है टमाटर, बस अब तो तुम जब फिर टमाटर देखोगी, तुम्हें अक्षर ट याद आ जाएगा, क्यों, एक बार फिर देखो, टमाटर, ट नमस्ते, आज हम लिखना सीखेंगे अक्षर ट, ये तो बहुत ही आसान है, बहुत आसान, द लिखना तो याद होगा, याद है न, तो द भी द लिखने जैसा ही है ये चोटा, खड़ा गेंडा, आदा गोला, ये चट वाली लग्की देखा, ये तो बहुत ही आसान है मटका तो हमारे सामने है, पर मालूम है, ये कैसे लिखा जाता है? म, ट, क, आ, मटका इस मटकी में हमने अक्षर रखे थे, पर तुम इसमें साफ पानी ढख कर रख दो बेटी मुबारक हो रहीम खा, आपको भी मुबारक हो सर्पन जी अल्ला ने मेरी सुन ली, बेटा पहले ही था, अब बेटी भी हो गई, मेरा कुनबा तो पूरा हो गया अरे रहीम, बेटी होने का अफसोस तो नहीं है तुझे, चलो आपकी बार बेटा हो जाएगा नहीं पंड़त, मेरे लिए लड़का लड़की एक बराबर हैं, दोनों उसी की देन हैं, शुक्र है खुदा का के मा बेटी दोनों ठीक हैं, और हाँ, तीसरा नहीं अब रहीम यार, चिट्टियां बाट बाट के बड़ा समझदार हो गया है तु अजी क्यों नहीं हो, क्यों नहीं हो, सब के घर जाता है, सब की दशा दूर दशा देखता है रहीम, तेरा बेटा दिखाई नहीं दे रहा है, कहा है वो? स्कूल से आता ही होगा पंड़त, तभी तो दोनों बच्चों की उमर में पांच साल का अंतर रखा है एक पूरा पल जाए, तभी दूसरे की फिकर हो हाँ, दूसरे के बाद, तीसरे की फिकर फिर कभी न हो ये वीड़ा जी तुमारे सामने है ना, क्या तुमने सूचा है कि इस वीड़ा की शक्र अक्षर वह से किस तरह मिलती है? देखो, अगर हम इसके दोनों थुमबे मिला कर एक कर दें, तो ये बिलकुल अक्षर वह बन जाता है ये बजाने वाली वीणा, जो अक्षर वह से ही शुरू होती है और इसके शक्र भी दोनों थुमबे मिला कर अक्षर वह जैसी दिखाए देती है एक बार फिर देखो वीना व इलो भई, इस तरह हम लिखते रहें मिलकर तो सक कुछ बहुत आसान हो जाएगा तो अब हम लिखेंगे अक्षर वा ये तो बहुत आसान है इसको इस तरह लिखें पहले एक पूरा गोला बनाया यूँ फिर उस गोले से लगाकर एक ख़ड़ा तंडा और फिर वही चत वाली लकीड एक लग फिर ये बन गया अच्छर वा कैसा लग रहा है नए-नए अक्षर सीखना दवा लेती है ना दवा द व आ दवा पूरा लेती है ने है अच्छर आए-नए उसका इनाज इनों किया प्रादर, यह अपने दहीं चाचा है, इनी के हैं बिटिया हुई है? जी मुबारक हो, बहुत बहुत शुपरिया, आईए आईए, जी धन्यवाद, चाचा बिटिया ठीक है? मिलकुल ठीक है, आचा मैं ऐसे देखा, ठीक है, तुम जाओ अंदर, आचा, तो आप ही मासर नी जी के मेहमान है, टिकट, ट, छोटी ए की मात्रा, ग, ट, टिकट, यह इतने बहुत से पेड, जब एक साथ हो, तो समझ लो कि ये बन गया, वन, व, न, वन, वकील, व, क, ई, ल, वकील, वकील जो मुकद में लड़ते हैं, ये टीवी है, जिसमें तुम प्रोग्राम देख रही हूँ, ट, ए, व, ए, टी, वी टीका, बच्चों को बहुत सी बिमारियों से बचाने का आसान उपाए, ट, इ, क, आ, टीका, ये सोई देकर घबराओं नहीं, ये तो चीटी के काटने से भी कम तकलीफ देती है, मगर कितनी बड़ी-बड़ी बिमारियों से बचाती है, इसलिए बच्चों को टीका लगवाने में लापरवाई नहीं करने चाहिए, टीके जरूर लगवाने चाहिए, पूरी दुनिया की बात अगर हम ना भी करें, तो केवल कुछी देशों में, हर साल पचास लाग बच्चे पांस साल की उमर से पहले ही मर जाते हैं, पूली दुनिया में तो इससे भी ज्यादा बच्चे मरते हैं, जी तो बड़ा अन्याय हैं बच्चों के उपर, आपने ठेकी कहा, यह बहुत बड़ा अन्याय है, तो कि वो अधिकतर रोग जिनसे की बच्चे मरते हैं, वो रोग ऐसे हैं, कि अगर हम जरा सा भी ध्यान दे तुम रोगों से बचा जा सकता है, टीके लगवा कर, आप लोगों को मालूम हैं कि वो रोग कौन कौन से हैं, यह तो है तपदिक, दूसरी काली खासे, बाकी के दोग मैं बता देता हूं, एक है टिटनेस, जिसमें पूरे शरीर में खिचाव आ जाता है, और दूसरा पोलि में ही देने चाहिए, आम तोर से तपदिक का टीका और पोलियो की दवा, जब आपके बच्चे के उम्र तीन से पांच मेहने की हो, तब ही दे, तपदिक का टीका इससे पहले भी लगवा सकते हैं, यह सारे टीके सरकारी अस्पतालों में लगाय जाते हैं, और हां, जब बच्चे के उम्र नौदस महिने की हो, और हां, खस्रे का टीका दो साल की उम्र से पहले पहले लगवा लेना चाहिए, अब जहां भी यह टीके लगवाने जाएंगे, वहां के डॉक्टर आपको एक कार्ड देंगे, जिस कार्ड पर यह साफ साफ लिखा होगा, कि पहला टी चाहिए, बहरे बिखाना, तर नौट वह लो आपको एक लैएंगे, ऐसेल साफ से आपको देंगे ज़ेगे, वह आपको साफ साफ सान दे गालके, अब्जम्रों पर móसंटा मौसम्रों आपको एक इग कार्ड़ का तासित बा मिर्टों न को आपको साफ साफ सांचिका श्छ बढ़ी दवाई व क बढ़ी लवकी जीवन भर महलत की रगर पे हमको चलते जाना है ज़ाना है रा हमें शिक्षादी चला के रा में शिक्षादी चला के अपनी मंजिल पाना है ज़ाना है दोराब दोराब, दोराब, दोराब